दिल्ली पुलिस द्वारा कांग्रेस मुख्यालय में घुसकर लाठीचार्ज करने के खिलाफ कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने राजनिवास का घेराव किया। आइए डालते एक नजर।
नई दिल्ली दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष अनिल कुमार के नेतृत्व में आज केंद्र सरकार के इशारे पर पुलिस द्वारा कांग्रेस मुख्यालय में घुसकर बर्बरतापूर्वक लाठीचार्ज करने के खिलाफ हजारों कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने राजनिवास का घेराव किया। सत्याग्रह की लड़ाई लड़ रहे कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ पुलिस की बर्बरता चौथे दिन भी जारी रही। इसमें पुलिस ने मौजूद कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर वाटर कैनन चलाकर प्रहार किया, जिसमें प्रदेश अध्यक्ष अनिल कुमार के सर पर गहरी चोट आई और उनका कंधा टूट गया। मौके पर वे कुछ समय के लिए बेहोश भी हो गए। अनिल कुमार आईसीयू में भर्ती है। दिल्ली पुलिस किसके इशारे पर जानलेवा हमला कर रही है? अनिल कुमार ने कहा कि मोदी सरकार के इशारे पर पुलिस द्वारा की जा रही दमनदारी कार्यवाही से कांग्रेस कार्यकर्ता डरने वाले नहीं है और तानाशाही सरकार के खिलाफ सत्य और न्याय की लड़ाई के लिए सत्याग्रह जारी रहेगा। पुलिस द्वारा कांग्रेस मुख्यालय में घुसकर लाठीचार्ज के खिलाफ उपराज्यपाल कार्यालय में ज्ञापन भी दिया गया। दिल्ली से INBCN News के लिए ब्रजेश कुमार।